Hello students, welcome back to my YouTube channel PROF.SHUBHAM TIWARI, जहां पे चल रही है हमारी मास्टर डिग्री वाले बच्चों सेमेस्टर वन के economics का प्रैक्टिकल क्वेश्चन जो हमारा बनता है टू है और लेक्चर नंबर भी आप देख रहे हो टू है। सिक्सटीन में प्रैक्टिकल क्वेश्चन बना था, मैंने सॉल्व करा के दिया। सेवनटीन में उसका रिलेशन पूछा था, प्रैक्टिकल नहीं बना था इसलिए सेवनटीन को हटाएं और एटीन वाले क्वेश्चन पे आ गए। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि एटीन में भी पूछा है, नाइनटीन में भी पूछा है और सेवनटीन में इनका रिलेशन पूछा है। तो रिलेशन आप एक्सप्लेन तब बेटर कर पाओगे जब इनके प्रैक्टिकल पे आप फोकस करोगे। और प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट तो काफ़ी आसान है, अगर प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट आया तो मुझे लगता है काफ़ी बच्चों को काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा आउट ऑफ स्कोर करने के लिए प्रैक्टिकल में। प्रैक्टिकल का क्वेश्चन देखो क्लियर ऐसा मेंशन करता है, the total cost schedule of a firm is given in below, from this derive the TFC, TVC, AFC, AVC, ATC, MC of the firm. In short मैं वहां ज़्यादा बात नहीं करूंगा, क्या चीज़ें आपको दी हैं, क्या पूछी उसको इग्नोर करो। आपको ये ध्यान में रखना कि यह टेबल आपको हमेशा बना के रखना है। कौन सा, पहला क्वांटिटी रहेगा और क्वांटिटी हमेशा दिया होता है, हमेशा कैसा भी क्वेश्चन दिए गए ध्यान रखना क्वांटिटी हमेशा आपको दिया होगा, इसी ध्यान रखना है। Second TFC, total fix cost, total variable cost and total cost. ध्यान से समझना, लाइन इसी पैटर्न में चलेगा। पहला क्वांटिटी हो जाएगा, फिक्स कॉस्ट हो जाएगा, वेरिएबल कॉस्ट हो जाएगा, टोटल कॉस्ट हो जाएगा। Total fix cost, total variable cost में से बेसिकली एक चीज देते हैं क्वेश्चन में, ध्यान रखना मैं मेंशन कर रहा हूं, कलर चेंज करते हैं जो थोड़ा हाईलाइट हो। क्वेश्चन में ये गिवन होगा या फिर ये गिवन होगा या फिर टीसी गिवन में होगा। बेसिकली ये तीन में से एक कोई गिवन पार्ट में होता है, एक या फिर बहुत टाइम पे दो भी हो जाते हैं, दो गिवन पार्ट में होते हैं, एक या फिर दो गिवन पार्ट में होंगे। कैसे सॉल्व होगा बात करेंगे, दो प्रैक्टिकल इसलिए मैं इंक्लूड किया हूँ आज की क्लास और इसके बाद वाली जो क्लास आने वाली उसमें भी। मैंने बोला तीन में से एक डिटेल या फिर कभी-कभी दो डिटेल आपको दिया होगा, बाकी डिटेल्स हमेशा आपको फाइंड आउट करना होगा। अब सर टेबल कैसे रेक्टिफिकेशन करेंगे याद रखेंगे, उसके लिए भी मैंने थोड़ा सा हेल्प आपको किया है। देखो इधर इतना तो याद ही होगा, फिक्स कॉस्ट होता है, वेरिएबल होता है, टोटल कॉस्ट होता है। अभी इन्हीं का एवरेज करना है। पहला क्या है, फिक्स कॉस्ट, इसका एवरेज करो, एवरेज फिक्स कॉस्ट कर दो। टोटल वेरिएबल कॉस्ट इनका एवरेज करो, एवरेज वेरिएबल कॉस्ट कर दो। टोटल कॉस्ट है तो इसका एवरेज कर दो, एवरेज टोटल कॉस्ट या फिर एवरेज कॉस्ट भी बोलते हैं इसी को, कंफ्यूज नहीं होना, ध्यान रखना। अगर एसी के नाम से आपको आया, एटीसी को एसी भी बोलते हैं, कंफ्यूजन नहीं। और लास्ट में अपना मार्जिनल कॉस्ट है।
टेबल में I think कोई दिक्कत नहीं है। टेबल में हमेशा क्वांटिटी दिया होगा, क्वांटिटी हमेशा दिया होगा, ये टेबल चेंज कर सकते हैं। क्लियर है? मैंने क्या सेंटेंस बोला? टीसी देखो दिया है कि नहीं, मैंने बोला हो सकता है किसी सब में टीएफसी दिया हो, हो सकता है किसी सब में टीवीसी दिया हो, तो उसके लिए टेंशन नहीं है। जब वो ऐसा केस बनेगा मैं सॉल्व करा के बताऊंगा। अभी जो डिटेल्स है उस पर चलते हैं। क्वांटिटी कितना दे के रखा है, जीरो से लेके फाइव, तो आप लिख दो ना क्वांटिटी में जीरो वन टू, आगे डिटेल्स लिखेंगे, पहले ये भी लिख देते हैं सिक्सटी, एक चीज मिस्टेक मिस्टेक ये तो देखना पड़ेगा क्या दिया है। टोटल कॉस्ट, टोटल कॉस्ट का टेबल किधर है, यहाँ पर है, वहां लिखना है। कितना है सिक्सटी, कितना है हंड्रेड, नेक्स्ट है वन ट्वेंटी। टेबल आगे कंटिन्यू कर दें, वो तो फाइव तक था, याद रख लेना। Two three four five, clear. Value put करते कितना वन ट्वेंटी तक लिख दिया। नेक्स्ट है one six two, next two thirty six, last की बात करेंगे थ्री हंड्रेड सिक्सटी। क्वेश्चन का काम खत्म हो गया। क्वेश्चन यही डिटेल्स हमें बोल रहा है, हमें ये सब डिटेल्स चाहिए। और आपको ये टेबल ध्यान रखना, माइंड में फिट कर लो, इसी पैटर्न में हमेशा टेबल बनाना पड़ेगा इस टाइप के सब में। टेबल कभी चेंज नहीं होगा यही पैटर्न में। अब कोई बच्चा अगर पहले से कहीं प्रैक्टिस किया होगा वो चेंज कर सकता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं, बट जो बच्चे न्यू कनेक्ट हुए तो यही टेबल बनाना, ये मेरा सजेशन है। सर अब डिटेल्स कैसे क्या फाइंड आउट होगा, अब ध्यान से देखो, आप लोगों ने अकाउंट सीखा होगा। अकाउंट्स में हमारी बेसिकली दो कॉस्ट बोली जाती है इसमें, इस टॉपिक के पॉइंट ऑफ व्यू से, variable cost, fix cost. Variable का मतलब समझ रहे हो आप लोग, जो चेंज होते रहता है आउटपुट के अकॉर्डिंग। अगर आप प्रोडक्शन कुछ नहीं कर रहे हो तो वेरिएबल कॉस्ट आपका नहीं बनने वाला है, बट फिक्स कॉस्ट बनेगा। फिक्स कॉस्ट का एग्जाम्पल आप समझ सकते हो रेंट में, जैसे क्लासेस हमारी कभी नहीं चल रही थी बट रूम का रेंट मेरे को पेमेंट करना पड़ रहा था लॉकडाउन के टाइम पे, बट हमारे और जो रिमेनिंग खर्चे थे वो क्या हो गए थे, नहीं हो रहे थे। जैसे लाइटिंग का खर्चा बच गया, टीचर्स की जो सैलरी थी बच गई उस टाइम पे, क्योंकि क्लास ही नहीं हुई, लेक्चर्स ही नहीं हुए, तो पेमेंट कैसे दिया जाएगा उनका। बट रूम का रेंट पेमेंट करना पड़ रहा है, ये फिक्स है। तो इसका मतलब आपको क्या समझना है कि सर जीरो यूनिट पे भी फिक्स कॉस्ट आपका बनेगा, वेरिएबल कॉस्ट नहीं बनेगा। ध्यान से सुनना क्या बोल रहा हूँ। मैंने ये बोला कि जीरो यूनिट, यूनिट का प्रोडक्शन नहीं हुआ तो वेरी फिक्स कॉस्ट तो बनेगा बट वेरिएबल कॉस्ट नहीं बनेगा, और दोनों को मिला के ही तो टोटल कॉस्ट बनेगा, दोनों को प्लस करके तो टोटल कॉस्ट बनेगा। तो सर जब टीवीसी टोटल वेरिएबल कॉस्ट हमारा जीरो है तो इसका मतलब ये हो गया मेरा सिक्सटी। कैसे पता चला, देखो ना टोटल कॉस्ट क्या लिखा है सिक्सटी, जीरो का प्रोडक्शन किया, कुछ भी प्रोडक्शन नहीं किया, उस केस में टोटल जो कॉस्ट इनकर्ड होगी, टोटल कॉस्ट जो बनेगी वो हमारा टीएफसी होता है। और आप लोग को इतना तो पता होगा सर फिक्स कॉस्ट हमारे फिक्स होते हैं, चाहे आप एक यूनिट बनाओ तो भी साठ रुपया चार्ज होगा, चाहे दो यूनिट बनाओ तो भी साठ रुपया चार्ज होगा, चाहे आप तीन बनाओ तो भी साठ लगेगा, चार बनाओ तो भी साठ लगेगा, पाँच बनाओ तो भी साठ लगेगा। अगर मैं पूछूं किसी बच्चे को इस लाइन में कोई प्रॉब्लम आई है क्या, नहीं होनी चाहिए। अब वेरिएबल कॉस्ट निकालना ईजिली, क्योंकि दोनों का प्लस करके 100 होता है, तो सर ये कितना रहेगा 40। कैसे निकाला, माइनस करके निकाला। 120 में से 60 माइनस किया कितना आता है 60, 162 से 60 माइनस किया तो कितना आता है 102, 236 से थर्टी, अ, 60 माइनस करो, कैल से यूज़ करते हैं, 236 माइनस 60 176। नेक्स्ट 360 से 60 माइनस किया 300। क्लियर है? I think clear concept होगा। अब ध्यान दो इधर मेरे बच्चे, आप लोग को यहाँ पे एक फार्मूला भी लिख देना पड़ेगा, बॉक्स मैंने छोटा बना दिया है। फार्मूला देखो मैं इसका नीचे लिख देता हूँ, सबसे बेस्ट। टीसी ये टेबल कैसे मिल सकता है, तो आपको लिखना है sir TFC plus TVC. ये फार्मूला ध्यान रखना, वहाँ पे आपको सेट करना है, बॉक्स थोड़ा बड़ा ले लेना। क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब ये कॉन्सेप्ट रेडी, मेन यही होता है। अब आगे का कहानी तो आपके लिए समझो फ्री मार्क्स दे रहा है। कैसे एवरेज करना हर एक बच्चे को पता होगा सर। एवरेज फिक्स कॉस्ट का करना है तो फिक्स कॉस्ट का एवरेज बोले तो फॉर्मूला मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, total fix cost divide by quantity. जिसका एवरेज बोलते हैं उसके टोटल से डिवाइड कर दो क्वांटिटी को, एवरेज निकालना आसान हो गया। एवरेज वेरिएबल कॉस्ट को बोला है, इसका मतलब सर है total variable, total variable cost divide by quantity. कोई प्रॉब्लम है नहीं। एवरेज टोटल कॉस्ट बोले तो क्या होता है, total, total cost divide by quantity. मतलब करना क्या है भाई, इस टेबल को क्वांटिटी से डिवाइड देते जाओ, आंसर लिखते जाओ। देखो जरा 60 डिवाइड बाई 0 कितना आएगा, ये तो खाली हो जाएगा, इधर भी खाली, क्लियर है कि नहीं, और ये भी, ये सब तो खाली ही चलेंगे क्योंकि 0 से डिवाइड देके कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला है यहाँ पे। 60 डिवाइड बाई 1, पहले ध्यान रखना टीएफसी निकाल रहा हूँ मैं, टीएफसी निकाल रहा हूँ, इसी ध्यान रखना क्या निकाल रहे हैं, टीएफसी निकाल रहे हैं। 60 डिवाइड बाई 1 किया कितना आता है 60, 60 डिवाइड बाई 2 किया कितना आता है 30, 60 डिवाइड बाई 3 किया तो कितना आता है 20, 60 डिवाइड बाई 4 किया कितना आता है 15 एंड 12 कितना है। और ये भी चीज़ ध्यान रखना, एएफसी जो एवरेज है वो धीरे धीरे कम होते जाएगा, जैसे जैसे यूनिट्स आपका बढ़ते जाएगा, क्वांटिटी आपका बढ़ेगा, वैसे वैसे ही कम होते हुए जाएगा। अब चलिए बात कर लेते हैं जरा वेरिएबल कॉस्ट की। 40 डिवाइड बाई 1 करोगे कितना आएगा 40, 60 डिवाइड बाई 2 करोगे कितना आएगा 30, 102 डिवाइड बाई 3, 102 डिवाइड बाई 3 किया 34, कैलसी लेके आप लोग बैठना। 176 डिवाइड बाई 4, 176 डिवाइड बाई 4 किया कितना आ रहा है 44, लास्ट की बात करेंगे 300 डिवाइड बाय फाइव तो सिक्स फाइव जा थर्टी फाइव सिक्स जा बोले तो सिक्सटी आएगा, कोई बच्चे को डाउट नहीं। ये फॉर्मूला ध्यान रखना है, जो फॉर्मूला लिखे गए हैं इसके जस्ट बगल में बॉक्स थोड़ा बड़ा करके सेट करना है आपको। लास्ट है एटीसी मतलब टोटल, इसको डिवाइड करना है क्वांटिटी से। क्वांटिटी बोले तो यहाँ पे जो आगे लिखा है तो 100 डिवाइड बाई 1 करोगे कितना आएगा 100, 120 डिवाइड बाई 2 करोगे कितना आएगा 60, 162 divide by 3, 162 divide by 3 54, 236 divide by 236 divide by 4 59। Last आपका 360 divide by 5, 360 divide by 5 72। I think किसी बच्चों को बहुत हार्ड कॉन्सेप्ट नहीं लग रहा है भाई। ये अगर टॉपिक ये ऐसे टाइप्स अगर आपको बनते हैं तो आउट ऑफ का टारगेट रख के जाना है, प्रैक्टिस करके जाओ कि अगर इस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में देखने मिल गए तो आउट ऑफ मार्क्स लेके आना है। लास्ट मार्जिनल कॉस्ट में कंफ्यूजन बहुत सारे बच्चों को हो सकता है, इसका रिलेशन ध्यान रखना है, टीसी के साथ करना है, टीसी के साथ। पहला कॉलम हमेशा खाली रहेगा, पहला कॉलम हमेशा खाली रहेगा। अब ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूजन नहीं होना। मार्जिनल बोले तो एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा कॉस्ट कितनी पड़ रही है वो बताने की बात हो रहा है भाई। पहले में 60 था, सेकंड में कितना हो गया 100 हो गया। सर कितना इंक्रीमेंट हुआ 40, तो ये आएगा 40, कोई दिक्कत नहीं। 100 से कितना हो गया 120, कितने का इंक्रीमेंट हो रहा है 20। 120 से कितना हो गया 162, कितने का डिफरेंस माइनस करके देख लेना, 42 का डिफरेंस दिख रहा है। नेक्स्ट 162 से 236 माइनस करो, 236 माइनस 162 कर दो, 74 का डिफरेंस आ रहा है, 74। नेक्स्ट कितना बढ़ गया वो ज़रा ध्यान दो, 360 माइनस 236 किया तो 124 का डिफरेंस आया, 124 का डिफरेंस आया। और ये आपका कॉन्सेप्ट हो गया। क्लियर है? I think clear concept हुआ होगा भाई। इस टाइप के क्वेश्चंस अगर आपके एग्जाम में आपको देखने मिल गए तो आउट ऑफ मार्क्स मिलना ही चाहिए। फिर भी अभी भी किसी बच्चे को इस प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट में कोई डाउट, कोई कन्फ्यूजन हुआ होगा तो ज़रूर नीचे मेंशन करना। इसके बाद एक और प्रैक्टिकल क्वेश्चन लेके आने वाला हूँ, जैन 2019 में जो क्वेश्चन बना था उसका भी कॉन्सेप्ट क्लियर करा दूंगा आपको। क्लियर है? I think clear concept होगा। फिर भी अभी भी किसी बच्चे को कोई डाउट, कोई कन्फ्यूजन होगा तो ज़रूर नीचे कमेंट में ऐड करें। और एक छोटी सी डिमांड है, जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके आपके जो भी फ्रेंड सर्कल में हैं उनको चैनल का लिंक ज़रूर शेयर करें, ताकि एग्ज़ाम में बैठने से पहले उन बच्चों को भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स इस चैनल से मिल सके। तो चलिए मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए thank you so much.